हेलो एवरीवन, सब्सक्राइब कीजिए स्टडी सेंटर चैनल को और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलता रहे।
हाय दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज का ये वीडियो थोड़ा अलग वीडियो है। नॉर्मली मैं मेरा चैनल पे न्यूज़ और जो स्कीम रिलेटेड वीडियो डालता हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा अलग से हट के कुछ बोलने वाला हूँ। ठीक है, आप उनका वीडियो देखने का पूरा, तब जाके आपको जानकारी मिलेगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में जो बोलने जा रहा हूँ आपको थोड़ा हिंट दे देता हूँ। आपने तो थंबनेल में देखा ही होगा कि आप WhatsApp का मैसेजेस पढ़ सकते हो बिना WhatsApp को open kiye. जी हाँ, आप अपना जो WhatsApp का मैसेज है, जितना भी अनरीड मैसेजेस है, सारा का सारा मैसेज देख सकते हो इजीली बिना WhatsApp को open kiye. और हाँ, मैं नोटिफिकेशन बार का बारे में नहीं बोल रहा हूँ कि आप स्क्रॉल डाउन किए ऊपर से और देख लिया जो जो मैसेज किया, नहीं, वहाँ पे आपको कितना देखने को मिलेगा, तीन चार पाँच छः मैसेजेस। लेकिन मैं जो ट्रिक आपको बोलने जा रहा हूँ, इसका मदद से आप जितना भी अनरीड मैसेज है, अगर आपका फ़ोन में दो सौ, तीन सौ, चार सौ अनरीड मैसेजेस है, सारा का सारा मैसेज आप पढ़ सकते हो ईजिली और आपको WhatsApp open करने का भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और ऐसा भी नहीं है कि आपको अलग से कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा अपना फ़ोन पे तब जाके आप यूज़ कर पाओगे, नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपका जो फ़ोन है, आपका जो एंड्रॉयड फ़ोन है, उसमें ऑलरेडी ये है। ठीक है, जिसके बारे में बोलने जा रहा हूँ ऑलरेडी ये है। आप इसको सिर्फ निकालना है, निकाल के आपको स्क्रीन पर डालना है और आप आराम से अपना WhatsApp का मैसेजेस इजीली पढ़ सकते हो बिना WhatsApp को open kiye. ठीक है, चलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। और हाँ, इस वीडियो से क्या लाभ होगा कि अगर आपको किसी का मैसेज नहीं पढ़ना है, अगर आपको लग रहा है कि WhatsApp का मैसेज नहीं खोलना है, WhatsApp नहीं खोलना है, लेकिन आपका अंदर में ये इच्छा आ रहा है, जाग रहा है कि आपको मैसेज पढ़ना है, किसने क्या भेजा, लेकिन आप WhatsApp नहीं खोलना चाहते हो, तो आप इस जो फीचर से ये जो मैं बोलने जा रहा हूँ इसका फ़ायदा उठा सकते हो और सब मैसेज पढ़ सकते हो, लेकिन जिसने आपको भेजा है मैसेज उसको पता भी नहीं चलेगा कि आपने मैसेज पढ़ लिया है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, पूरा वीडियो देखिएगा। ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपका जो लाइक और शेयर है इससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं और ऐसा वीडियो आप सबके लिए बनाऊं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है अनुपम, आप देख रहे हैं RDG Study center. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों एकदम सिंपल है, ये, ये आपका स्क्रीन पे सामने ये रहा मेरा डिवाइस। ठीक है, अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पे मैं इसको पिंच करूँगा। पिंच करने के बाद नीचे में विजेट्स आएगा, तो विजेट्स को open कीजिए। विजेट्स को open करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन कीजिए, नीचे चलते जाइए, आपका फ़ोन पे जाइए जाइए नीचे जाइए, आपको यहाँ पे WhatsApp मिलेगा। ये रहा WhatsApp, आप इसको प्रेस करके रखिएगा, फिर आपको खाली स्क्रीन पे इसको छोड़ना है। ठीक है, जैसे खाली स्क्रीन के आपने छोड़ दिया, छोड़ने के बाद ये रहा आपका स्क्रीन पे WhatsApp आ चुका है। आप इसको बड़ा भी कर सकते हो, होल्ड करके रखिए इसको, करने के बाद इसको ड्रैग अप कीजिए। चलिए ये बड़ा हो गया। तो आपका डिवाइस में भी आप ऐसा करके कर सकते हो। अगर आपका यहाँ पे देखिए मैं सारा का सारा मैसेज जो है मैं पढ़ सकता हूँ, ठीक है, और मुझे WhatsApp भी खोलने का ज़रूरत नहीं पड़ रहा है। तो आप अपना डिवाइस पे विजेट्स निकाल के आप कर सकते हो। ये मैंने Xiaomi का था तो मैंने दिखाया Xiaomi में कैसा होता है। ठीक है, आपका जो भी फ़ोन है, जो भी ब्रांड का फ़ोन है, उसमें विजेट्स ज़रूर होगा, विजेट्स निकालिए और ये फीचर्स का लाभ उठाइए। ठीक है।
तो इस तरह से आप अपना फ़ोन पे, Xiaomi का जो फ़ोन है इस पे आप अपना WhatsApp का आइकन निकाल सकते हो और WhatsApp का मैसेजेस पढ़ सकते हो। हाँ दोस्तों, बात यह है कि मैंने जो आपको दिखाया था ये Xiaomi का डिवाइस पे दिखाया था, ठीक है, MI का डिवाइस पे दिखाया था। तो आप ऐसा नहीं है कि हर डिवाइस में सेम तरह से आप विजेट्स निकाल सकते हो। आपको हर एक फ़ोन का अलग अलग तरीका होता है। जैसे वीवो का हो गया, आपको स्क्रीन पे आपका जो स्क्रीन होगा फ़ोन का स्क्रीन, उस पर आप टच करके रखिएगा तो आपको यहाँ से नीचे से आ जाएगा, ठीक है, विजेट्स का ऑप्शन। तो हर एक फ़ोन में अलग अलग तरह होता है। आप ढूंढिए आपका जो फ़ोन है, आपका फ़ोन में विजेट्स कहाँ पे है, ढूंढिएगा ज़रूर। वहाँ पे आपको WhatsApp का जो आइकन है वो मिलेगा, उसको निकाल के खाली जगह पे छोड़ दीजिए आपका स्क्रीन पे, ठीक है। बस वहीं पे, वहीं से आप अपना मैसेजेस पढ़ सकते हो WhatsApp का बिना open kiye WhatsApp App को, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ ये वीडियो को आपको नया कुछ जानने को मिला है और अच्छा ज़रूर लगा होगा। मैं श्योर हूँ आप सबको ये ज़रूर अच्छा लगा है, ठीक है। चलिए पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।